रूसी doctor की कहानी जिस ने antarctica में अपना appendix निकाला, इंसानी बर्दाश्त और तिब्बी ज़हानत के नाकाबिल यकीन कारनामे का सच्चा वाक़या है। 1961 में doctor लियोनीड रोगोज़ोव सोवियत यूनियन की छठी अंटार्कटिक मुहिम के रुकन थे, जो नोवोलाज़ारेव्स्काया स्टेशन पर तैनात थे। वो टीम में वाहिद doctor थे और इस मुहिम से पहले उन्होंने वसी तिब्बी तरबियत हासिल की थी। ताहम antarctica में काम करते हुए doctor रोगोज़ोव को पेट में शदीद दर्द, मतली और बुखार होने लगा। उसे जल्द ही एहसास हो गया कि उसे शदीद अपेंडिसाइटिस हो गया है, एक मुमकिना तौर पर जान लेवा हालत जिसके लिए फौरी सर्जरी की ज़रूरत है। करीब तरीन अस्पताल एक हज़ार मील से ज़्यादा दूर था और इमदादी टीम को पहुंचने में कई दिन लगेंगे। हिम्मत और अज़्म के एक शानदार मुजाहरा में doctor रोगोज़ोव ने अपने ऊपर सर्जरी करने का फैसला किया। उसने उसकी मदद के लिए अपने दो साथियों को तैयार किया और मकामी एनेस्थीसिया के तहत ऑपरेशन शुरू किया। अपने हाथ की रहनुमाई के लिए आईने का इस्तेमाल करते हुए doctor रोगोज़ोव ने एहतियात से अपने पेट को काट कर अपना मुतासरा appendix निकाल दिया। ये ऑपरेशन तकरीबन दो घंटे तक जारी रहा और doctor रोगोज़ोव ने बगैर किसी पेचीदगी के ये तरीक़ाकार कामयाबी से मुकम्मल किया। ऑपरेशन के बाद doctor रोगोज़ोव दो हफ्तों तक स्टेशन के इन्फर्मरी में रहे, सर्जरी से सेहतयाब हुए। खुद सर्जरी की उसकी नाकाबिल यकीन कहानी पूरी दुनिया में मशहूर हुई और इसके बाद से तारीख में तिब्बी खुद कफालत की सबसे मुतासिर कुन मिसालों में से एक के तौर पर पहचाना जाता है। doctor रोगोज़ोव 2000 में अपनी मौत तक एक मुआलिज के तौर पर काम करते रहे। खुद सर्जरी का उनका बहादुराना अमल दुनिया भर के लोगों को मुतासिर करता रहता है और उनकी मीरास इंसानी रूह की नाकाबिल यकीन लचक और अज़्म की याद दहानी का काम करती है।